हेलो दोस्तों, स्वागत है आप सभी का आपके अपने यूट्यूब चैनल पर। दोस्तों आज हम बात करेंगे हमारे sixth mock test paper of English section की। यदि आपने इससे पहले पांच mock test paper of English section नहीं देखे हैं तो वो देखिएगा इससे इस वीडियो के ख़त्म होने के बाद। यदि आप इस चैनल पर पहली बार विजिट कर रहे हो तो मैं आपको बता दूं कि इस चैनल पर आपको HP Police के रिगार्डिंग हर इंफॉर्मेशन दी जाती है, इसलिए आपको चैनल पर बने रहना है, चैनल को subscribe जरूर करना है, बेल आइकन ऑन जरूर करना है। चलिए शुरू करते हैं। यदि आपने पहले Mock Test paper यदि देखे होंगे तो आपको पता होगा ये Mock Test paper section wise हैं, तो आपको कैसे अटेम्प्ट करना है। दोस्तों आपको मेन पेपर में मिलेंगे आपको 10 से 15 मिनट इंग्लिश के पेपर को सॉल्व करने के लिए, इसलिए आपने जो है वो इस मॉक टेस्ट को भी 10 से 15 मिनट ही लगाने हैं। चलिए शुरू करते हैं। दोस्तों आज की वीडियो का सबसे पहला क्वेश्चन है, आपने फिलअप सॉल्व करना है। We must dash help to the homeless and physical disable people, render, donate, exert, contribute. उम्मीद करता हूं अभी तक आपने उत्तर दे दिया होगा। यदि अभी अब तक आपने उत्तर नहीं दिया है तो अभी आप वीडियो को रिज्यूम ना करें। तो इसका सही जवाब हो जाएगा option number A is the correct answer. Next question की ओर चलते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है हमारा क्वेश्चन नंबर सेकंड। दोस्तों क्वेश्चन नंबर सेकंड को पढ़ने से पहले आप जो है जैसे ही आपके सामने क्वेश्चन पुट हो रहा है तो आप वीडियो को पॉज कर लें, then अपना उत्तर दें, फिर ही वीडियो को रिज्यूम करें, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन है हमारा क्वेश्चन आपका ये जंबल सेंटेंस का है। इसमें आपने सेंटेंस जो है वो रीअरेंज करने हैं, ठीक है। कौन सा सेंटेंस जो है वो पहला आएगा, ए बी सी डी, ठीक है। उम्मीद करता हूं अभी तक आपने उत्तर दे दिया होगा। तो इसका सही जवाब है option number C is the correct answer. Next question की ओर चलते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है हमारा question number third. Question number third में क्या बताना है आपने, आपने वॉइस पढ़े होंगे, एक होता है एक्टिव वॉइस, एक होता है पैसिव वॉइस, ठीक है। और इसमें आपने बताना है कौन से जो वॉइस है, इसमें आपने जो सेंटेंस है the manager keeps the work pending, और इस सेंटेंस को आपने पैसिव वॉइस में चेंज करना है। उम्मीद करता हूं अभी तक आपने उत्तर दे दिया होगा। तो इसका सही जवाब है option number C is the correct answer. Next question के चलते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है हमारा question number fourth. Question number fourth में आपने बताना है कौन से पैर आपके पार्ट में जो है वो ग्रामेटिकल एरर है। One of the boys from our school have been selected for national badminton championship. उम्मीद करता हूं अभी तक आपने उत्तर दे दिया होगा। तो इसका सही जवाब है ऑप्शन नंबर जो है वो फोर्थ का है, option number A is the correct answer. Next question की ओर चलते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है हमारा question number fifth. Question number fifth क्या है, आपने बताना है सिनोनिम जो है वो इस वर्ड का ऑब्लिगेटरी का सिनोनिम बताना है। सिनोनिम क्या होते हैं, सेम वर्ड, और एंटोनिम होते हैं डिफरेंट वर्ड, ठीक है, अपोजिट वर्ड बोल सकते हैं। सिनोनिम बताना है इसमें कौन सा सही होगा? ए बी सी डी। उम्मीद करता हूं अभी तक आपने उत्तर दे दिया होगा। तो इसका सही जवाब है option number A is the correct answer. Next question की ओर चलते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है हमारा question number six. Question number six क्या है? इसमें आपने बताना है कौन से पार्ट में एरर है या एरर नहीं है तो आप नो इंप्रूवमेंट लगा सकते हो। क्या है question? The director will agree with the proposal if we do not exceed the budget. उम्मीद करता हूं अभी तक आपने उत्तर दे दिया होगा। तो इसका सही जवाब हो जाएगा option number D is the correct answer. ठीक है, नेक्स्ट क्वेश्चन क्या चलते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है हमारा question number seventh. Question number seventh क्या है? इसमें आपने बताना है सिनोनियम बताना है वर्ड का। वर्ड क्या है? सिंटिलेटिंग। तो इसमें उम्मीद करता हूं अभी तक आपने उत्तर दे दिया होगा। तो इसका सही जवाब हो जाएगा option number B is the correct answer. Next question की ओर चलते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है हमारा question number eight. Question number eight में क्या बताना है? वन वर्ड सब्स्टिट्यूशन का क्वेश्चन है, something that can not be heard. उम्मीद करता हूं अभी तक आपने उत्तर दे दिया होगा। तो इसका सही जवाब हो जाएगा option number C is the correct answer. Next question की ओर चलते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है हमारा question number ninth. Question number ninth का क्या है? नाइन्थ क्वेश्चन में आपने बताना है कौन से पैरर में पार्ट में एरर है या यदि एरर नहीं है तो आप रिव्यू नो इंप्रूवमेंट लगा सकते हो। तो क्वेश्चन क्या है? The captain as well as the player were responsible for winning the trophy. उम्मीद करता हूं अभी तक आपने उत्तर दे दिया होगा। तो इसका सही जवाब हो जाएगा option number B is the correct answer. Next question की ओर चलते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है हमारा question number ten. Question number ten में आपने बताना है इंडमोर फ्रेजेस का क्वेश्चन है, टू टेक फ्रेंच लीव। उम्मीद करता हूं अभी तक आपने उत्तर दे दिया होगा। यदि अभी तक आपने उत्तर नहीं दिया है तो आप वीडियो को पॉज ही रखें। तो इसका सही जवाब है option number D is the correct answer. दोस्तों जैसे ही आपके सामने क्वेश्चन पुट हो रहे हैं तो आप वीडियो को पॉज कर लें तभी अपना उत्तर दें। तो नेक्स्ट क्वेश्चन है वन वर्ड सब्स्टिट्यूशन का, a song sung at the burial. उम्मीद करता हूं अभी तक आपने उत्तर दे दिया होगा। तो इसका सही जवाब हो जाएगा option number B is the correct answer. Next question की ओर चलते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है हमारा question number twelve. Question number twelve क्या है? आपने इंडमोर फ्रेजेस बताना है, the hard nut to crack. उम्मीद करता हूं अभी तक आपने उत्तर दे दिया होगा। तो इसका सही जवाब है option number B is the correct answer. Next question की ओर चलते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है हमारा question number thirteen. Question number thirteen क्या है? आपने फिलअप सॉल्व करना है, handle this glass table with care because it is dash. उम्मीद करता हूं अभी तक आपने चूज कर लिया होगा आपका ऑप्शन, उम्मीद करता हूं। तो नेक्स्ट इसका ऑप्शन क्या है करेक्ट? तो इसका option is the C is the correct answer. Next question की ओर चलते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है हमारा question number fourteen. Question number fourteen क्या है? आपने स्पेलिंग बताने हैं कौन से करेक्ट स्पेलिंग है। उम्मीद करता हूं आपने अभी तक उत्तर दे दिया होगा। तो इसका सही जवाब है option number C is the correct answer. Next question की ओर चलते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है हमारा क्वेश्चन नंबर 15। क्वेश्चन नंबर 15 क्या है? आपने नरेशन तो पढ़ी होगी, इनडायरेक्ट होती है एक स्पीच और एक डायरेक्ट स्पीच होती है। तो इसमें आपने इनडायरेक्ट स्पीच में जो है वो कन्वर्ट करना है डायरेक्ट स्पीच को। क्वेश्चन क्या है? He said to hotel receptionist can you tell me the type of rooms. उम्मीद करता हूँ अभी तक आपने उत्तर दे दिया होगा। तो इसका सही जवाब है option number D is the correct answer. Next question की ओर चलते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है हमारा लास्ट क्वेश्चन है, 16 क्वेश्चन है। आपने ग्रामेटिकल एरर बताना है, कौन से पार्ट में एरर है। I can swim very fast when I was only 5। उम्मीद करता हूं अभी तक आपने उत्तर दे दिया होगा। तो इसका सही जवाब है option number A is the correct answer. Option number A is the correct answer. Next आपको मिलेगी जल्द ही वीडियो, और इस वीडियो में बस 16 ही क्वेश्चन थे, बिकॉज आपके hp police में आते हैं 16 क्वेश्चन। यदि आपको ये वीडियो पसंद आई, इंफॉर्मेटिव लगी, तो आप इस वीडियो को एक लाइक कर सकते हैं, बिकॉज आपके एक लाइक से हमें मोटिवेशन मिलता है। वीडियो को शेयर जरूर करें दोस्तों, तैयारी कर रहे बच्चों के पास ये वीडियो पहुंचनी ही चाहिए। इस वीडियो में बस इतना ही, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। तब तक आप खुश रहिए, पढ़ते रहिए। धन्यवाद। जय हिंद, जय हिमाचल।